अस्सलाम वालेकुम टू ऑल व्यूअर्स। इस वीडियो में हम देखेंगे season 3 episode 5 में क्या होता है। लेकिन इस वीडियो को देखने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दें और मज़ीद एपिसोड्स देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो व्यूअर्स, episode 5 में आप देखेंगे साइमन अपने सराय में बैठा होता है और साइमन के पास उराल आता है। उराल कहता है, मेरे दोस्त साइमन, इसी वजह से मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। मैंने सुना है कल रात बाज़ार में जो तूफ़ान आया था वो तुम्हें हिला भी ना सका। इस पर साइमन कहता है, मैं अपनी रूह को आराम दे रहा हूँ। इस दुनिया से तोख्तमिश की रूहानगी ने मुझे बहुत खुश किया है। वो कहता है, अब कोई भी हमें हमारे संदूक चमकते सोने से भरने से नहीं रोक सकता। इस पर उराल साइमन को कहता है, इस बार आधा आधा नहीं है। फिर साइमन पूछता है, क्या मतलब है तुम्हारा? उराल कहता है, तुम्हारा शुक्रिया कि हमने तोख्तमिश से इतनी आसानी से जान छुड़ा ली, लेकिन तुम्हें थोड़ा सब्र करना होगा। बाज़ार का दसवां हिस्सा लो और रास्ते से हट जाओ। इस पर साइमन कहता है, तुमने जो कहा इसके बाद तुम्हारे बाबा तुम पर कभी यकीन नहीं करेंगे, लेकिन तुम्हारे भाई अलियार के वापस आने के बाद वो कहता है, तुम्हारे बाबा तुम्हारी तमाम जिम्मेदारियां तुम्हारे ईमानदार भाई को सौंप देंगे। इस पर उराल कहता है, अपनी नज़रें मेरे घर से दूर रखो, वरना तुम इस दुनिया के हुस्न को दोबारा कभी नहीं देख सकोगे। फिर साइमन मुस्कुराता है और उराल से कहता है, पुरसुकून रहो मेरे दोस्त, ये एक छोटा सा दोस्ताना मशवरा है। फिर साइमन उराल को एक हार देता है और कहता है, यही वजह है कि तुम तुर्क असल में औरत की रूह को नहीं समझते। वो ये हार उराल को जोलपान खातून को देने का कहता है और कहता है इससे वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाएगी। दूसरी तरफ जावदार कबीले में तोख्तमिश की लाश वहीं लटकी होती है और वहाँ पर जावदार बे आते हैं और कहते हैं, काश मेरे भाई तुमने मेरे साथ गद्दारी ना की होती। वहाँ जोलपान आती हैं और कहती हैं, अपने दिल को कश्मकश में मत डालें, आपने इस गद्दार को सज़ा दी है जिसका ये मुस्तहिक था। जावदार कहते हैं, लेकिन जिन्होंने मुझे धोखा दिया है क्या वो भी ये समझेंगे? इसी दौरान अलियार अपने कबीले वापस आ जाते हैं और ये देखकर जावदार बे बहुत खुश हो जाते हैं। वो कहते हैं, असलिहान ने मुझे बताया था कि तुम आ रहे हो, मगर इतना जल्दी की तवक्को नहीं थी। अलियार कहते हैं, असलिहान ने मुझे फ़ौरन आने को कहा था, बल्कि मुझे आपकी बहुत फ़िक्र हो रही थी। मैं समझा शायद आपको कुछ हो गया है, शुक्र है कि आप तंदुरुस्त हैं। फिर अलियार तोख्तमिश की लाश को वहाँ लटका देखकर हैरान हो जाते हैं। वो पूछते हैं, क्या हुआ है बाबा इन्हें, किसने मारा है इन्हें? जोलपान कहती हैं, इसे गद्दारी की सज़ा मिली है। फिर जावदार बे अलियार को बताते हैं, कल इसने मुझे और तुम्हारे भाई को मारने की कोशिश की। ये सुनकर वो हैरान हो जाते हैं और कहते हैं, ये कैसे हो सकता है, ये तो आपके भाई थे। जावदार कहते हैं, लगता है भाई की गद्दारी मेरी किस्मत में थी। इस पर जोलपान कहती हैं, उराल साहब ने इसे इबरत के लिए यहाँ छोड़ा है। फिर अलियार कहते हैं, रूह जिस्म की अल्लाह की तरफ से अमानत है, अगर आप सज़ा देना चाहते हैं तो आप रूह को दें, ना कि जिस्म को। फिर वो जावदार से पूछते हैं, इन्हें गुस्ल देकर दफन किया जाए जो हमें ज़ेब देता है। फिर वो कहते हैं, आपको अपना इंतकाम भी जायज़ तरीक़े से लेना चाहिए। फिर जावदार कहते हैं, ठीक है बेटा, गुस्ल देने के बाद इसे जनाजे के बगैर दफन कर दो।
फिर अलियार अपने सिपाही के साथ तोख्तमिश की लाश को वहाँ से निकाल लेते हैं। यहाँ साइमन उराल से कह रहा होता है कि मैं तुम्हारे लिए वेनिस से ताजिर लाया हूँ। वो कहता है, जो सोना हम कमाएंगे वो आधा आधा होना चाहिए, जैसा तुमने कहा था। उराल कहता है, तुम सब्र करो, तुम्हें तुम्हारा हिस्सा जो मिलना है वो मिल जाएगा। तभी वहाँ साइमन का ताजिर आता है। साइमन ताजिर को उराल से मिलवाता है और उराल उन्हें अपनी खौलीनें दिखाता है और ताजिर खौलीनें देखता है और कहता है, खौलीनों के दो सोने के सिक्के लूँगा। इस पर उराल कहता है, मैं तीन सोने के सिक्कों से कम नहीं बेचूंगा। ताजिर कहता है, मैं इन्हें तीन सोने के सिक्कों के काबिल नहीं समझता। उराल कहता है, तुम्हें इससे बेहतर खौलीनें कहीं नहीं मिलेंगी और तुम इससे बेहतर खौलीनों की तलाश में तुम कई दिनों तक फिरोगे। वो कहता है, जो जहाज़ तुम्हें कौस्तुन्तुनिया ले जाएगा तुम्हारा इंतज़ार नहीं करेगा, इसलिए ना ही तुम्हारे पास वक्त है और ना ही मैं ये खौलीनें ऐसे दामों पर बेचूंगा। साइमन कहता है, उराल लगता है आप भूल गए जो हमारे बीच बात तय हुई थी। इस पर उराल कहता है, मैंने जो कहना था वो कह दिया, हम अपनी दुकान पर तुम्हारा इंतज़ार देखेंगे, अगर तुम लेना चाहो तो तुम जानते हो कि मैं कहाँ मिलूँगा। ये कहकर उराल वहाँ से चला जाता है। ताजिर साइमन से कहता है, क्या ये वादा किया था तुमने? मैंने अपना रास्ता तब्दील किया था क्योंकि मैंने तुम पर भरोसा किया था। फिर साइमन ताजिर से कहता है, तुम चुप रहो, मैं कोई हल निकाल लूँगा। यहाँ असलीहान उराल से कहती हैं, भाई एक कौलीन पर तीन सोने के सिक्कों का क्या मतलब है? अगर हम खाली हाथ वापस गए तो हम बाबा से क्या कहेंगे? उराल कहता है, असलीहान जिस चीज़ का तुम्हें पता ना हो उसे तुम दूर रहो। तुम्हारा काम कालीनें बनाना है और मेरा काम तिजारत करना। वो कहता है, ताजिर कालीनें लेकर ही जाएंगे। तुम्हें क्या लगता है कि मैं पागल हूँ कि इन्हें बेचे बगैर कौस्तुन्तुनिया जाने दूँगा? वो मेरे पास ज़रूर आएंगे और मुझे मेरी कीमत अदा करेंगे। और असलिहान उराल को गुस्से से देखती है और उराल वहाँ से अपनी कौलीनें लेकर चला जाता है। इसके बाद जादर कबीले में अलियार तोख्तमिश की लाश को देख रहा होता है। अलियार देखता है तोख्तमिश के जिस्म में काफ़ी खून जमा हुआ है और उनकी आंखें लाल हो जाती है और ज़ुबान नीली पड़ जाती है। ये देखकर अलियार को शक हो जाता है। वो कहता है, चाचा जान आपको क्या पिलाया गया है? यहाँ Ertugrul अपने सिपाही और हजरत के साथ अपनी कौलीनें लेकर हानली बाज़ार आते हैं। असलीहान उराल से कह रही होती हैं, अगर वो आपके पास कौलीनें लेने ना आए तो हम बाबा से क्या जवाब देंगे? उराल असलीहान को गुस्से से कहता है, अपना मुंह बंद रखो, अपनी हमदर्दी इनके लिए संभाल कर रखो जो मेरे पीछे मंसूबा बना रहे हैं। असलीहान कहती हैं, क्या कह रहे हैं आप? उराल कहता है, मुझे पता है कि तुम इस बूढ़े तोख्तमिश के साथ मिलकर क्या कर रही थी, यकीनन मैं तुम्हारा भी हिसाब लूँगा। वहीं हानली बाज़ार में Ertugrul को उराल और असलीहान मिलते हैं। उराल Ertugrul से कहते हैं, काई कबीले के Ertugrul साहब, वो अपने ग़ुलाम के साथ दोबारा बाज़ार आए हैं। फिर वो कहता है, लगता है आपकी तलवार को जंग लग गया है क्योंकि आप काफ़ी वक्त से लड़े नहीं। वो कहता है, इस बाज़ार में रहना बहुत मुश्किल है Ertugrul साहब। इस पर Ertugrul कहते हैं, वो अल्लाह है जो हमें रिज़्क देता है बाज़ार की तिजारत का उराल साहब, असल ज़िंदगी में बचना मुश्किल है।
उराल कहता है, सुलेमान शाह के बेटे Ertugrul, मैंने जो कहा उसे भूलना मत, अपनी चीज़ों को किसी और को छीनने मत देना। ये कहकर उराल वहाँ से चला जाता है। फिर असलिहान Ertugrul से कहती हैं, मेरे भाई को माफ़ कर दें। Ertugrul असलिहान को शुक्रिया कहते हैं। Ertugrul कहते हैं, हम ख़ौलीने लाए हैं, कबीले में जो था सब जमा किया है हमने। इस पर असलिहान कहती हैं, ताजिर अंदर हैं, लगता है मेरे भाई इनके साथ सौदा नहीं कर सके। वो कहती हैं, अगर आप तीन सोने के सिक्कों से कम मांगते हैं तो आपकी क़ालीनें बिक जाएंगी। Ertugrul असलिहान को शुक्रिया कहते हैं और वो वहाँ से चली जाती हैं। इसके बाद Ertugrul तुर्गुत को बुलाते हैं और कहते हैं, क्या दुमरुल तैयार है? तुर्गुत दुमरुल की तरफ देखकर कहते हैं, हाँ वो तैयार है। फिर Ertugrul हज्जतुरिया को बुलाकर कहते हैं, आप जानते हैं कि आपको क्या करना है। इस पर हज्जतुरिया कहता है, आप परेशान मत हो, मैं आपके कबीले को मुश्किल में नहीं डालूंगा। और वो वहाँ से चले जाते हैं। इसके बाद आप देखेंगे वेनिस से आया हुआ ताजिर साइमन से कहता है, उराल ने क़ालीनों की कीमत काफ़ी ज़्यादा मांगी है। इस पर साइमन कहता है, तुम वेनिस लोग समझते हो कि सिर्फ तुम ही ताजिर हो यहाँ। ताजिर कहता है, साइमन हम जानते हैं कि इन अशिया की कितनी कीमत है। वो कहता है, उराल हमारे पूरे साल का मुनाफा चाहता है। इसी दौरान वहाँ Ertugrul अपने सिपाहियों के साथ अपनी क़ालीनें बेचने आते हैं। Ertugrul ताजिर से कहते हैं, मेरे पास मेरी कबीले की ख़वातीन के हाथों से बनी सौ क़ालीनें हैं, मैं इन्हें बेचना चाहता हूँ। इस पर ताजिर कहता है, आपको खुदा ने भेजा है। Ertugrul कहते हैं, मैं यहाँ अपनी क़ालीनें लेकर आया हूँ, मैं आपसे बातचीत के लिए तैयार हूँ। इसी दौरान त्रिस्टान साइमन के प्लान के मुताबिक बाज़ार में मौजूद होता है और Ertugrul के प्लान के मुताबिक दुमरुल उसका पीछा कर रहा होता है। इसी दौरान त्रिस्टान को शक हो जाता है कि कोई उसका पीछा कर रहा है और वो आईने में दुमरुल को देख लेता है। फिर त्रिस्टान ताजिर को इशारा करता है और वो वहाँ से निकल जाता है और दुमरुल उसके पीछे जाता है, लेकिन साइमन के आदमी जो भिखारी के रूप में वहाँ होते हैं उसे रोक लेते हैं। तभी वहाँ ताजिर आता है और दुमरुल से पूछता है, क्या तुम्हें कोई परेशानी है? इस पर दुमरुल कहता है, मुझे कोई परेशानी नहीं है। इसके बाद त्रिस्टान खुफिया रास्ते से सराय में दाखिल हो जाता है। यहाँ Ertugrul ताजिर को अपनी क़ालीनें दिखा रहे होते हैं। तभी साइमन Ertugrul से कहता है, Ertugrul साहब आप मेरी सोच से भी ज़्यादा होशियार निकले। वो कहता है, लेकिन ये ना भूलें मेरे बाज़ार के भी कुछ उसूल हैं। वो कहता है, मैं हर सौदे का दसवां हिस्सा लेता हूँ। इस पर Ertugrul कहते हैं, पता है मुझे। फिर ताजिर Ertugrul के क़ालीनें देखता है और साइमन से कहता है, साइमन ये क़ालीनें बेहतरीन हैं, मैंने ऐसी चीज़ कभी नहीं देखी। वो कहता है, ये बहुत अच्छी तरह से तैयार की गई है, मैं इसे वेनिस में तीस सोने के सिक्कों में बेच सकता हूँ। फिर साइमन Ertugrul से पूछता है, Ertugrul साहब आप इन क़ालीनों का कितना मांगते हैं? Ertugrul कहते हैं, तीन सोने के सिक्के। वो कहते हैं, यानी मुझे इन सौ क़ालीनों के तीन सौ सोने के सिक्के चाहिए।
ताजिर साइमन की तरफ देखता है और Ertugrul से कहता है, तुम इन क़ालीनों के तीन सोने के सिक्के कैसे मांग रहे हो? इस पर Ertugrul कहते हैं, ये क़ालीनें हमारी ख़वातीन के मुबारक हाथों से बनी हुई है। वो कहते हैं, ये बाज़ार में बेचने के लिए नहीं है, बल्कि असल में ये हमारी बेटियों के लिए बनाई गई थी। इस पर ताजिर कहता है, मेरी नज़र में ये बहुत बेहतरीन क़ालीनें हैं। जहाँ तक तीन सोने के सिक्कों की बात है, वो कहता है, इससे मुझे नुकसान होगा। इन चीज़ों को कुस्तुनतुनिया ले जाने की भी कीमत है। वो कहता है, बदकिस्मती से यहाँ हर जगह डाकू हैं। इस पर Ertugrul कहते हैं, वो मैं संभाल लूँगा। आपने कुस्तुनतुनिया में जहाँ भी ये लेकर जानी है, मेरे सिपाही पहुँचा देंगे। फिर वो कहते हैं, अगर कुछ होता है तो आप जानते हैं कि मैं कहाँ मिलूँगा। फिर ताजिर Ertugrul की बात मान जाता है और ताजिर Ertugrul को तीन सौ सोने के सिक्के दे देता है। तभी साइमन अपना हाथ आगे बढ़ाता है। Ertugrul साइमन से कहते हैं, मैं इस बाज़ार के उसूल पर अमल करूँगा, दसवां हिस्सा तुम्हारा है। और Ertugrul साइमन को उसका हिस्सा दे देता है। फिर साइमन कहता है, Ertugrul साहब, क्या इसके अलावा और कोई चारा है? साइमन अपना हिस्सा लेकर वहाँ से चला जाता है और मारिया से पूछता है, Ertugrul को कैसे पता चला कि वेनिस आएंगे? इस पर मारिया कहती है, इसे असलिहान ने बताया है। वो कहती है, मैंने इनकी बातें सुनी थी, वो मुझसे पूछ रहे थे कि कल रात बाज़ार में क्या हुआ है। साइमन कहता है, फ़ौरन कुस्तुनतुनिया कबूतर भेजो। वो कहता है, देखते हैं इनके पास Ertugrul के बारे में क्या मालूमात है। Ertugrul तुर्गुत को बुलाते हैं और कहते हैं, तुम सिपाहियों के साथ कुस्तुनतुनिया क़ालीनें लेकर जाओगे। ताजिर Ertugrul से कहता है, मेरे दो सिपाही इनके साथ जाएंगे, वो अच्छे जंगजू हैं। Ertugrul कहते हैं, वो रास्ते में हमारे मेहमान होंगे। इसके बाद आप देखेंगे साइमन उराल के पास जाता है तो उराल साइमन से कहता है, क्या उस ताजिर के होश ठिकाने आ गए कि नहीं? इस पर साइमन कहता है, तुम यहाँ एक मगरूर बादशाह की तरह बैठे हुए हो, तुम्हें तो ये भी नहीं मालूम कि क्या हुआ है। इस पर उराल कहता है, साइमन तुम क्या कहना चाहते हो? साइमन कहता है, वेनिस को जो क़ालीनें चाहिए थी वो उन्होंने ख़रीद ली है। ये सुनकर उराल गुस्से से खड़े हो जाता है और कहता है, उनको क़ालीनें किसने बेची है? इस पर साइमन कहता है, उनको क़ालीनें Ertugrul ने बेची है और Ertugrul ने क़ालीनें उसी कीमत में बेची है जो तुमने मांगी थी। उसने फ़ी क़ालीन तीन सोने के सिक्कों में बेची है। फिर वो कहता है, मैंने तो अपना मुनाफा कमा लिया है। ये सुनकर उराल कहता है, Ertugrul को वेनिस के ताजिर का किसने बताया है? वो पूछता है, क्या ये तुमने किया है? ये सुनकर साइमन कहता है, ये मैंने नहीं बल्कि तुम्हारी बहन असलिहान ने किया है। वो कहता है, Ertugrul अपने साथियों के साथ क़ालीनों को कुस्तुनतुनिया भेजेगा। ये सुनकर उराल और गुस्सा हो जाता है और अपने सिपाही से पूछता है, असलिहान कहाँ है? फिर वो कहता है, मैंने उसे कबीले की तरफ जाते देखा है। उराल गुस्से में वहाँ से चला जाता है। यहाँ Ertugrul हज्जतुरिया का कुछ पैसे देते हैं और कहते हैं, तुम इससे जो भी चाहो वो ख़रीद सकते हो। हज्जतुरिया उराल को आते हुए देखता है और Ertugrul से कहता है, हुजूर उराल आ रहे हैं। उराल Ertugrul से कहता है, मैंने सुना है आपने अपनी सारी क़ालीनें बेच दी है।
आपने अपनी बहादुरी के साथ साथ सौदागरी का हुनर भी दिखा दिया। इस पर अर्तुगरुल कहते हैं, अर्तुगरुल साहब आपने जो कहा मैंने याद रखा, मैंने खौली ने एक अच्छी कीमत पर फ़रोख्त की है। फिर अर्तुगरुल वहाँ से चले जाते हैं। उराल अपने सिपाही बतुहान से कहता है, खौलीने लेकर जाने वाले अर्तुगरुल के सिपाही को कत्ल कर दो और खौलीनों को जला दो और इसका किसी को पता ना चले। फिर बतुहान उराल से पूछता है, हम असलिहान का क्या करेंगे? और उराल वहाँ से गुस्से में चला जाता है। यहाँ अर्तुगरुल के सिपाही गंदम इकट्ठी करके अपने कबीले जाने की तैयारी कर रहे होते हैं। बामसी हज्जतुरिया को देखकर कहते हैं, आपने पूरा बाज़ार ख़रीद लिया है। हज्जतुरिया कहता है, अर्तुगरुल साहब को कुछ चीज़ें चाहिए थी तो मैंने ख़रीद ली है। तभी वहाँ अर्तुगरुल आते हैं। दुंदार कहता है, हमने कबीले की ज़रूरत का सामान ले लिया है और हम जाने के लिए तैयार हैं। फिर तुर्गुत अर्तुगरुल से मिलने के बाद कुस्तुनतुनिया रवाना हो जाता है और अर्तुगरुल गंदम लेकर कबीले की तरफ रवाना हो जाते हैं। दूसरी तरफ साइमन के पास मारिया आती हैं और साइमन से कहती हैं, किस्मत का पहिया फिर से घूमेगा, देखते हैं इस बार इससे कौन साफ होता है। इस पर साइमन कहता है, उराल खौली ने कुस्तुनतुनिया नहीं पहुंचने देगा। ये सुनकर मारिया कहती हैं, जहां उराल बहुत लालची है वहां सिपाही तुर्गुत मेहनती है। इस पर साइमन कहता है, क्या बात है मेरी प्यारी बहन, क्या तुम तुर्गुत को अपने जाल में फंसाना चाहती हो? वो कहता है, मुझे ये देखकर बहुत खुशी होगी जब इसकी खौलीने उराल की आग में जलेंगी। हम इनको एक दूसरे से लड़ते देखकर बहुत लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। फिर वो मारिया से कहता है, सुबह तुम काराकैसर किले में चली जाना। इसके बाद उराल बहुत गुस्से में अपने कबीले जाता है। वो देखता है वहाँ तोख्तमिश की लाश नहीं होती। वो कोतलुजा से पूछता है कि तोख्तमिश की लाश कहाँ है। कोतलुजा कहता है, अलियार साहब ने इसकी लाश वहाँ से उतार दी है। उराल गुस्से से कहता है, लाश को यहाँ वापस लटका दो। कोतलुजा कहता है, अब बहुत देर हो चुकी है, लाश को दफनाने के लिए तैयार कर दिया है। फिर उराल गुस्से से खेमे में दाखिल होता है जहाँ असलिहान और अलियार मौजूद होते हैं। उराल गुस्से में असलिहान से कहता है, तुमने क्या किया है? इस पर असलिहान कहती हैं, क्या हुआ है भाई, आप इतने गुस्से में क्यों हैं? वो कहती हैं, लगता है आप वेनिस को अपने तोहफे के मुताबिक झंझोड़ नहीं सके। इस पर उराल गुस्से में असलिहान को थप्पड़ मारने के लिए हाथ उठाता है, लेकिन अलियार उसका हाथ पकड़ लेता है और कहता है, भाई ये हमारी बहन है, इसका दिल मत दुखाएं। उराल असलिहान से कहता है, तुमने अर्तुगरुल साहब को वेनिस को खौलीने बेचने का क्यों बताया?
खाएँ।
फिर असलिहान कहती हैं, आपने कबीले को मुश्किल सूरत हाल में डाल दिया था, आपकी वजह से खौलीने ख़रीदी नहीं गई, आप अपनी लालच में अंधे हो गए थे। तभी वहाँ जानदार भी आते हैं और कहते हैं, यहाँ क्या हो रहा है? उराल कहते हैं, बाबा असलिहान की वजह से मैं खौलीने नहीं बेच सका। जादर भाई असलिहान से पूछते हैं, क्या ये सच है? असलिहान कहती हैं, आप बाबा के साथ जिस कीमत पर राज़ी हुए थे उससे ज़्यादा कीमत पर बेचना चाहते थे, आप ये क्यों नहीं बताते कि आपने सब ख़राब किया है? वो कहती हैं, क्या आप अपनी गलती का हिसाब मुझसे लेना चाहते हैं? इस पर उराल कहता है, वो कीमत कम करवाएंगे, इसलिए मैंने थोड़ी ज़्यादा कीमत बताई थी। मेरा ख़याल था कि वेनिस सिर्फ हमारे कबीले से ही खौलीने ख़रीदेंगे। वो कहता है, लेकिन असलिहान ने सब कुछ बर्बाद कर दिया। इसने अर्तुगरुल को बता दिया कि वेनिस खौलीने ख़रीदने के लिए आए हैं और इन्होंने तमाम खौलीने काई कबीले से ख़रीद ली। फिर जावदर भाई असलिहान को कहते हैं, तुम ये कैसे कर सकती हो असलिहान? अपने कारखाने को बढ़ाने के लिए हमने जो कश्मकश की, हमारा खून पसीना जो इसमें लगा, क्या तुम ये नहीं जानती?
वो कहते हैं, मुझे तुमसे ऐसी तवक्को नहीं थी असलिहान, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। मुझे तुम्हें अपनी बेटी कहते हुए शर्म आती है। फिर उराल कहता है, मैं बाज़ार में असलिहान के साथ काम करना नहीं चाहता। यहाँ से जोलपान मेरी मदद के लिए कारखाने को देखेगी, या फिर आप ये कारोबार चलाने के लिए किसी और को ढूंढ लें। ये कहकर उराल और जोलपान वहाँ से चले जाते हैं। फिर उराल जोलपान से कहता है, इससे मुझे सौ खौलीनों का नुकसान हुआ, लेकिन मुझे असलिहान से छुटकारा और तुम्हारा साथ हासिल हुआ है। अब दोबारा असलिहान को अपने रास्ते में आने मत देना। जोलपान कहती हैं, आप फ़िक्र ना करें, मैं इसे कारखाने के करीब भी आने नहीं दूँगी। फिर उराल अपने खेमे में चला जाता है और जोलपान से कहता है, अब काई कबीले की खौलीनें रास्ते में ही जल जाएंगी, इसे अब बहुत बड़ी कीमत चुकानी होगी। जोलपान कहती हैं, क्या पता जब वो जाए तो असलिहान को भी अपने साथ लेकर जाएगा। इस पर उराल कहता है, क्या मतलब है तुम्हारा? इस पर जोलपान कहती हैं, यकीनन इसके दिल में उराल साहब है, वरना वो कभी ऐसी हिमाकत नहीं करती। फिर उराल जोलपान को साइमन का दिया हुआ हार पहनाता है। इसके बाद Ertugrul गंदम लेकर अपने कबीले वापस आ जाते हैं और इस पर कबीले के लोग बहुत खुश हो जाते हैं और Ertugrul को इस पर बहुत दुआएं दे रहे होते हैं और Ertugrul इस पर उनका शुक्रिया अदा करते हैं। फिर हैमाना Ertugrul से कहती हैं, अल्लाह का शुक्र है, अब हमारे कबीले में अमन होगा। इस पर Ertugrul कहते हैं, जब तक आप लोग मेरे साथ हैं पानी हमेशा अपना रास्ता बनाता रहेगा। फिर Ertugrul लोगों से कहते हैं, अल्लाह का शुक्र है, हमारे कबीले में सालों के बाद इतनी खुशहाली आई है। इसके बाद तुर्गुत कुस्तुनतुनिया जाने वाले सिपाहियों के साथ एक जगह रास्ते में आराम कर रहे होते हैं। तुर्गुत अपने सिपाहियों से कहते हैं, एक वक्त में एक आदमी ही सोएगा और अपनी आंखें खुली रखना, हमारे साथ जो सामान है वो बहुत कीमती है। फिर सिपाही सामान पर पहरा देने चले जाते हैं। दूसरी तरफ काई कबीले में Ertugrul अपने साथियों के साथ खेमे में होते हैं और Ertugrul उन्हें नक्शा दिखाते हुए कहते हैं, लतीनी सलेबी जो कुस्तुनतुनिया पर कब्ज़ा है वो अपने ही मज़हब के लोगों को सताते हैं। नीकिया की सल्तनत सलेबियों से नफ़रत करती है। इसी वजह से सुल्तान अलाउद्दीन ने यूरोपी सल्तनत से अच्छी मरासम रखी हुई है। फिर वो कहते हैं, हम सरहदी इलाके पर हैं, हम सबसे ख़तरनाक इलाकों में हैं। वो कहते हैं, लेकिन जो भी ये सरहद की हिफाजत करेगा मुस्तकबिल इसी के हाथ में होगा। और season 3 का episode 5 यहीं ख़त्म हो जाता है। तो व्यूअर्स, उम्मीद है आपको ये एपिसोड समझ आ गया होगा। मज़ीद एपिसोड देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। And thanks for watching.